प्रेंड वेल्कम तो एल चैनल सॉलिशन जैसा कि आप जानते हैं कि हम हमेसा किसी भी यूनिट की खतम होने पर उस यूनिट से लेक्टेट कई सारे क्वेस्टिन को हम M.C.Q.S. के फॉर्म में शौर्ट एंसर के क्वेस्टिन के फॉर्म में और लॉंग एंसर टाप आप प्व जो की भी फार्मिसी फॉर्समेसर का आखरी यूनिट होगा लगबग खतम करने वाले हैं और आपके एक्जाम भी सूरू होने वाले हैं 15 जून से तो हम आपके लिए लेकर क्या हैं यूनिट फाइब के इंपॉर्टेंट क्वेस्टिन के फॉर्म में सबसे पहले सुरू करत आपसे सेक्शन वन कहता है कि multiple choice of question इसमें आपको 20 question attempt करने होंगे और हर एक right question के आपको एक मार्क मिलेंगे चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे पहले question का पहला question दिया हुआ है drug which act on mental disorder are known as यानि कि ऐसे drug जो कि mental disorders पे काम करते हैं उनको क्या कहते हैं पहला है hormonal pharmacology दूसरा है psychopharmac agent तिसरा है anti-psychotic agent और चौथा आपका दिया हुआ है both C and D यानि कि both psychopharmacological agent और anti-psychotic agent वैसे देखा जाए superficial ही तो आपको लगेगा कि answer होगा both C and D लेकिन अगर आप question को ध्यान से पढ़ेंगे इस question में आप ध्यान से देखिए ये question कहता है आपको ऐसे drug के बारे में देखना है जो कि कहां काम करते हैं mental disorders पे यानि कि it is a group of disorders as listed under mental condition यानि कि कोई एक particular specific mental disorder की बात नहीं कर रहा कि overall जितन करने हमारे drug का एक unit नाम पूछा है तो right answer होगा हमारा psycho pharmacological agent COD इसले नहीं होगा क्योंकि antipsychotic उसमें से एक disease या disorder का टाइप है उसको ठिक करने के जिए drug जो यूज करते हैं वो antipsychotic drug कर लाता है psychic condition को उसके बाद जो हमारा second question है वो ये कहता है which is the target for antipsychotic agent इन में से कौन सा active site है जहां पर हमारे antipsychotic drug act करके अपना action show करते हैं option number one synthesis of neurotransmitter दूसरा है release of neurotransmitter तिसरा है degradation of neurotransmitter और चौता है all of the above so friend the right answer is all of the above क्यों क्यों क्योंकि आपने देखा है जितने भी neurotransmitter है उनका step basically 5 से 6 होते हैं पहला step होता है synthesis का दूसरा होता है आपके release का तिसरा होता है उसके binding होने का चौता होता होता है उसके activity शो करने का पॉस्स अनेप्रिक पे और पांचमा उसका degradation और छटमा हो जकता है उसका restoration हो तो यह 5-6 step होते हैं basically neurotransmitter के act करने का हमारे जितने भी antipsychotic drug हैं psychopharmacological agent हैं specific अगर आप पूरी category बात करते हैं तो इन ही steps में से किसी ने किसी को वो क्लिनर्जिक सिस्टम का लेकिन ये क्लिनर्जिक सिस्टम ही एक example है आपके antipsychotic drug को और उनके mechanism को समझने के लिए तो यहां पर आप देख लिए यह हैं हमारा presynaptic nerve जिसी के अंदर से हमेरे neurotransmitter से गरीट होने वाले हैं तो जब कभी भी किसी भी action के start होगी action पूर्टन से start ह होगा तो या उसके पहले ही दोनों कंडिशन में हमारे जो neurotransmitter हैं वो synthesis हो चुके हैं तो इसको हम अपन synthesis मान लेते हैं यह first step है synthesis का दूसरा step उनके vesicles में जाने के देख सकते हैं आप उसके बाद इनका release होगा release होने के बाद यह अपने respective receptor पर bind होंगे और action शो करेंगे कुछ दिर बाद जितने भी ऐसे ड्रग होंगे उनके synapse पे यानि की दोनों के junction के बीच में जैसे acetyl colin stress अगर आप acetyl colin की बात करते हैं तो acetyl colin stress एक ऐसा enzyme में जो acetyl colin को break कर देता है वापस उनके respective part में that is acetate plus colin में तो यह उनके पूरे step में कहने कहीं affect करता है तो acetyl drug जो कि psychopharmacal agent पर काम कर रहे होंगे या तो वो उनके यह जो acetyl colin stress है इनके activity को inhibit कर देंगे जिसके वैसे acetyl colin stress अपना काम नहीं कर पाएगा और जो metabolism or neurotransmitter की वो कम हो जाएगी indirectly या यूं कहिए इसको कि इसको कि इसकी कारण से style colin की availability है वो आपके portion optic sector पर बढ़ जाएगी इस तरह से हमारे जो drug है वो इन पूरे की पूरे step में से काम कर सकते हैं तो हमारा right answer होगा all of the above अगला question देख लेते हैं अगला question फूशता है which of the following is selective serotonin reuptake inhibitor यहाँ पे देखिए कौन सा drug है जो selective serotonin reuptake inhibitor है selective serotonin reuptake inhibitors जो की basically anti-depressant category के drug है तो उनके नाम पूचा है option देवे हैं सेलिजनीन, डाजपाम, लोराजपाम, all of the above सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे डाजपाम और लोराजपाम यह आप देख सकते हैं यह anxiety के लिए चुरूर ठीक के जाते हैं लेकिन यह serotonin का इंका लेना देना नहीं है यह गाबा receptor पर काम करते हैं और यह जो serotonin आई के नाम से जानते हैं अगला question पूछते हैं find the neurotransmitter listed under monoamine, monoamine के अंदर कौन कौन से neurotransmitter को रखा गया है या generally हम इस सीच के बारे में बात करते हैं अगर हम बात कर रहे होते हैं psychopharmacological agent के बारे में option दिया है dopamine, serotonin, non-epinephrine, इस non-epinephrine का दूसरा नाम noradrenaline भी होता है तो option 4 दिया हुआ है all of the above तो हमने देखा कि monoamine जिसके अंदर हमने पहले बता है कि dopamine भी आएगा, serotonin भी आएगा और non-epinephrine भी आएगे तो यहाँ पे particularly answer होगा D, all of the above अगला question पूछते हैं monoamine are responsible for, monoamine जिसे आभी आपने देखा dopamine, serotonin, non-epinephrine यह basically किस किस के लिए responsible होते हैं, option दिया हुआ है memory and joyfulness, body balance, neuro generation और आखरी दिया है none of the above, तो right answer है हमारा memory और joyfulness, क्योंकि neuro transmitter के case में अगर आपने देखा है, तो जितने भी central nervous system से जोड़े psychopharm को agent हैं और वो जिनको ठीक करने में use के जाते हैं, उनका basic role तो यही रहता है कि कैसा भी करके mental condition को restore किया जाए, cognition को restore कि तो उसके अंदर अगर specifically बात करते हैं, तो these are responsible for memory and joyfulness, इनकी कमी के वैसे depression होता है, और अगर हम इन कमी को ठीक कर दें, balance कर दें, तो अपन depression को भी ठीक कर सकते हैं, और उसमें हम आपन बात करेंगे तो memory and joyfulness आएगा ही, अगला question है, Parkinson is related with imbalance between, यह बहुत ही important question है, कि Parkinson कि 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 क कारण से generate होता है, यानि कि etiology of Parkinson क्या है, option दिया है dopamine and serotonin, दूसरा है dopamine and acetylcholine, तिसरा दिया है acetylcholine and norepinephrine, चौता दिया है serotonin और acetylcholine, हमारा right answer है dopamine और acetylcholine, यह क्यों, क्योंकि आपको हमने यह diagram दिखाया था इसके पहले, जिस पे आप देख सकते हैं कि etiology of Parkinson disease में, generally अगर आप normal condition में हैं, तो क्या होता है, inhibitory dopamine और excitatory acetylcholine, यह दोनों बराबर होते हैं, एक दूसरे को balance कर रहे होते हैं, इसलिए dopamine is equal to acetylcholine, अगर यह दोनों बराबर हैं, तो वो normal condition कहलाएगा, लेकिन अगर किसे को Parkinsonism की problem होती है, तो वहाँ पे आप देख पाएंगे कि dopamine का जो level है हमारे brain में, सबसीना नागरा में, वो as compared to acetylcholine कम हो जाता है, इसके पीछे का logic बर यह है कि आपने देखा कि यतने भी nerve हैं, जो कि acetylcholine के responsible होते हैं, वो control होते हैं dopamine के जारा, लेकिन इस condition में, यह पारकिंसन के disease की condition में, dopamineergic neurotransmitter की कमी हो जाती है, just because of death of dopamineergic neuron, और इसके imbalance हो जाता है, तो हमारा right answer है, inhibitory dopamine और acetylcholine, जो कि excitatory है, इन दोनों की बीच में imbalance की वज़े से, तो right answer है हमारा B, dopamine and acetylcholine, अगला question है, administration of the following will be effective in the treatment of Parkinson, इन वे से कौन सा administration Parkinson के case में useful होगा, dopamine, levodopa, carby dopa, both B and C, यानिकी levodopa और carby dopa, friends, अभी आपने देखा कि dopamine की कमी के वैसे Parkinson बले ही होता है, लेकिन हम as such dopamine को उसी की dopamine के form में admission नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये blood brain barrier को cross नहीं करता, और इसलिए ये useful नहीं होगा, तो हम क्या करते हैं, in case of Parkinson, dopamine की कमी को पूरा करने के लिए उनका precursor देते हैं, levodopa, और levodopa का metaposm, peripherous GIT और आपके गट में कम हो सके, इसके लिए साथ में देते हैं, कार्वी डोपा, तो मिला कर दिये हमने levodopa और कार्वी डोपा, तो right answer is both C, levodopa and कार्वी डोपा, जिसके example हमने पहले ही बताए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं, dopamine की कमी वाले को, इन दोनों को हमको balance करके देना होता है, चलिए हम बात करते हैं, अगले question की, that is question number 8, Alzheimer disease is associated with, Alzheimer disease किसके करण से, या किसके associated होता है, option दिया हुआ है, loss of memory, B है neurodegeneration, C है aging, और चौथा कहता है, all of the above, देखिए, सबसे पहले तो condition को, one को समझ ले, loss of memory, मतलब यह उसका symptom बता रहा है, जहाँ पर कोई particular person को, Alzheimer की problem होती है, तो उसके धीरे-धीरे memory loss होने लग जाती है, और जो neurodegeneration है, इसका main ideology है, कि उस particular cell की, जिसके कारण से हमारे Parkinson disease associated होते हैं, कास करके koinergic nerve, उनका degradation हैना start हो जाता है, और यह जो problem है, वो दिखता है aging में, तो यह जो उपर के तीनो option है, A, B, C, तीनो सही है, तो हमा होई है, all of the above में, इसके पीछे के reason यह है, कि जब आप पढ़ेंगे और answer देखेंगे, all of the above, तो आपको जितने options सही है, automatically याद हो जाएंगे, तो आगे कभी भी exam में, अगर आपको वो option मिलते हैं, तो आपका जो concept है, वो clear रहेगा, अगला question है, depression and mania in combination is called, question कहा रहा है, sadness है, sadness है, और साथ इसाथ उसको मानिया है, यानि कि over excitement या over enthusiasm है, तो इन दोनों के combination को या यू के लिजए कि cyclic episodic condition को हम क्या कहते हैं, option दियावा है, monopolar disorder, option B है bipolar disorder, option C है anxiety, और option D है obsessive compulsive disorder, friends, सबसे पहले है तो हमारा logic कहता है कि गलत answer को हटा दे, तो अगर आपको पूच रहा और मानिया भी है, यानिकि दो condition है, दो condition है, तब तो monopolar disorder होगा ही नहीं, क्योंकि दो का मतलब by सही होगा, और anxiety और obsessive compulsive disorder, ये दोनों यहाँ पर possible नहीं है, क्योंकि ये combination नहीं है इन दोनों का, तो हमारा पास बसता है, एक ही answer, that is bipolar disorder, तो इस question का सही answer है, bipolar disorder, अगला question है, mechanism of action for anti-anxiety drug is based on, जितने भी anti-anxiety drug हैं, जितने भी category के anti-anxiety drug हैं, उन में से maximum का, जो mechanism of action है, वो किस पर based होता है, option दिया हुआ है, गाबा-mediated receptor, obviously the anti-anxiety drug are work, या they act, और गाबा-mediated receptor, चाहे वो बेंजो-डाजपीन हो, चाहे बार-बुचुरे receptor हो, और जब ये दोनों आप तर polarization होगा, क्योंकि negative charge, जाद अंदर आएंगे, यह यह के लिए, total इसको समझ करके, यह लगता है, कि answer होगा, all of the above, so the right answer is, all of the above, for the above question, अगला question है, which of the following is not a mechanism of action of anti-depressant drug, यहाँ पे ध्यान दिजिए, कौन सा नहीं है, anti-depressant drug का mechanism of action, पहला आप सुन दिया हुआ है, selective serotonin re-prick inhib inhibitor, जिसे को हम बुलते है, SSRI, obviously यह तो है, दुसरा है, MAO inhibitor, that is monoamine oxidase inhibitor, यह भी है, तिसरा पूछता है, MOA, MOA का क्या पूरा नाम होगा, कोई confirmation नहीं है, monoamine oxidase होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर already MAO पूछा जाच चुका है, यानि कि यह कुछ भी उर्पटाइंग टाइप का option है, तो यह ही option हमारा गलालत होगा, क्योंकि question पूछा है, not, जबकि आखरी option भी देखना चाहिए, तो serotonin, non-apnefin, reuptake inhibitor, यह तो है ही, तो right answer यहाँ पर क्या होगा, आपका जो MOA लिखा हुआ है, इसका भले meaning कुछ भी हो, यहाँ पर right answer है, MOA, अगला question है, which of the following is example of CNS stimulant, इन में से कौन सा CNS stimulant का example है, option दिया हुए है, caffeine, जो कि हमको चाय, coffee, coca-cola से मिलता है, nicotine, जो कि हमको tobacco से मिलते हैं, और जिसको लोग smoking के form में यूज करते हैं, methylxanthin तो एक condition है, जिसके अंदर हम बात करेंगे, तो caffeine, coffee, caffeiana, यह सब चीज़ें उसके अंदर आती है, तो right answer है हमारा all of the above, क्योंकि यह सारे के सारे as a CNS stimulant यूज किया जाते हैं, अगला question पूछता है हमसे, वो है agent which inhibits the sensation of pain is called, ऐसा agent जो pain के sensation को inhibit करता है, उसे हम क्या कहते हैं, तो आपके option दिया हुए है, analgesic, anti-paratic, anti-manic, या none of the above, तो as a drug जो कि pain के perception को reversibly inhibit करते हैं, उन्हें हम analgesic कहत हैं, अगला question आते हैं, which of the following is an example for drug addiction, इन्हें से कौन से example drug addiction का हो सकता है, option दिया है, cocaine, marijuana, opium, इन्हें से सारे के सारे drug ऐसे हैं, जो central nervous system को किस दिन किस तरिके से affect करते हैं, चाहे cognition को, चाहे pain को या फिर euphoria cause करते हैं, और जो drug maximum sinus पे काम करते हैं, उन्हें की possibilities होती है, कि वो drug addict cause कर सकें, तो right answer is all of the ever, अगला question है, which of the following may be a common example for drug abuse, drug abuse के बारे में हमने वीडियो अप्रोड किया है, और आगे भी अप्रोड करेंगे, drug abuse का मतलब होता है कि ऐसा use of drug जो उस purpose के लिए बनाया ही नहीं गया हो, लेकिन अब उसको किसी और purpose के लिए यूज किया जाता है, that is called drug abuse, option दिये हैं, use of corrects, तो आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले corrects को कई लोग नशे के लिए यूज किया करते हैं, that was not use of corrects, but that was made use of corrects by some people, so it is abuse, दूसरा है use of petrol, कई लोग पेट्रोल को सूंगते रहते हैं, जब देखो तब कुछ लोगों का option होता है कि वो आपके पास petrol, minti-tail, k solution होते हैं, उन से है, और फैबी quick वगरा के solution से भी है, तो option के accordingly आप देखेंगे, तो हमारा right answer होगा, all of the above, तो कि इन तीनों को कुछ ने कुछ लोग किस दिन किस तरके से abuse करते हैं, misuse करते हैं, हमारा अगला question है, if a dose of a drug which was enough earlier, but now it's not producing the same effect as it was used to produce, this condition is called as, एक ऐसी condition जिसमें क कोई drug पहले बहुत अच्छे से काम करता था, अपना therapeutic effect शो करता था, but due to which reason, अब वो drug अपना effect पहले के जैसा पहले की dose पे use करने भी नहीं दे रहा है, तो ऐसे condition का हम क्या कहते हैं, option दिया हुआ है, teratogenicity, tolerance, dependence and abuse, teratogenicity तो fetus के abnormal development के वैसे है, यहाँ पर fetus का कोई लिना देन है, नहीं, dependence मतलब उस पे depend रहेगा, तब ही काम करेगा, तो ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि यहाँ पर ले रहा है, depend नहीं है, तो option बसता है, हमारे पास abuse, तो obvious तो क्यों यूँज कर रहा है, इसको misuse तो करी नहीं रहा है, तो हमारे पास सही option बसता है, that is tolerance, तो ऐसा condition जहाँ पे ड्रग, पहले के जैसे पहले के dose पे फिक ना करे को कि आपने इसको बार-बार ले लिया है, that is called tolerance, अगला question है हमारा, if a person believes that he or she will not be able to work without having alcohol या liquor, this is called, कोई अगर पास सोचता है कि बिना शराब पिये, बिना अल्कोहल लिये, वो काम नहीं कर पायागा, physically इतना capable नहीं है, तो ऐसा condition को हम किस नाम से जान सकते हैं, option है dependence, tolerance, anxiety and abuse, right answer is dependence को कि उसकी बाजी, physically depend हो गई है alcohol पे, अगला question है, nootropic agent are used in, nootropic agent को हम किस लिए use करते हैं, option दियावा, improving mental ability, in Alzheimer disease, in children who are in poor mental condition, यानि की memory problem, या all of the above, इसके answer तो आज ने आज के वीडियो में ही हमने दे दिया है, so right answer is all of the above, अगला question बढ़ते हैं, basic etiology of Alzheimer disease is, basic तरीके से cause क्या है Alzheimer disease का, option दिया है, nerve damage, formation of plaque, इसको अपन टेंगल भी कह सकते हैं, atrophy of specific nerve cell या all of the above, ये जो उपर के तीनों option है, तीनों के तीनों option मिल करके हमारे जो Alzheimer disease है, इनको cause करते हैं, तो right answer is all of the above, अगला question बढ़ते हैं, अगला analytic antagonist, opioid antagonist बोलिए, ये opioid analytic antagonist बोलिए, option दिया है, naltrexone, amphetamine, SSRI, that is selective serotonin, reuptake inhibitor, या all of the above, तो right answer होगा हमारा, naloxan, क्योंकि यही यूज किया जाता है, as a antidote या antagonist, so friends, this was all 20 questions of MCQs, which have been taken from unit 5, psycho pharmacological agent, इसके बाद आपके लिए section 2 और section 3 है, जिसमें long answer टापी question होगे, और short answer टा long answer topic question में हमने 3 question दिये हैं, और short answer question में हमने 9 question दिये हैं, इनमें से आपको respectively 2 और 7 question अटेंड करने हैं, जिसके उपर हमने already video और upload कर दिया है, और जो एक दो topic बच्चे हैं, इनके उपर भी आज कल में video update हो जाएगा, और इस तरह से हम भी pharmacy 4 semester के पूरे के पूरे syllabus को complete कर हमारे यहां कई जगा CSP2 में और और बी exam में 15 जुन से exam सुरू होने वाले हैं, तो हमने social pharmacy ने exam सुरू होने के पहले ही, जिस हिसाब से हमने start किया था, यहीं के accordingly, तो यहीं के according, अब हम अपने syllabus को complete करने वाले हैं, thank you very much for watching this video, please stay connected to the social pharmacy, अगर आपको कोई suggestion है, या कोई improvement है, तो please हमें comment करियेगा, thank you, wish you all the best for your upcoming exam.